जैसी किश्ना रधे राधे जैहो स्री धर्मराज जी की अगर आप मकर सक्रांती के दिन से धर्मराज जी की कहानी सुनने का नियम ले रहे हैं तो आपको धर्मराज जी की कहानी के साथ इन ग्यारक कहानियों को भी जरूर सुनना चाहिए तबी धर्मराजी की कहानी सुनने का संपून फलप्राप्त होगा मकर सकरांती से धर्मराजी की कहानी सुनने का नियम ले रहे हैं तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा धर्मराजी की कहानी कोई पूरे साल भर सुनता है कोई 6 मैने तो कोई सवा मैने सुनता है तो कोई 7 दिन सुनता है अगर आपकी सामर्थे है तो धर्मराजी की कहानी सुनने के साथ वरत भी करे और अगर आपकी सामर्थे नहीं है तो रोज इसनान आधी करने के बाद घी का दिया जलाकर एक मुठी जवार और एक मुठी बाजरी रखकर धर्मराजी की कहानी सुनें उसके बाद ही अनजल ग्रहन करें फिर इस एक मुठी जवार और बाजरी को चिड़ी कबुत्रों को डालनें दूसरे दिन पुन है इस नान आधी करने के बाद गी का दीपक जलावे और एक मुठी जवार और बाजरी रख कर फिर से कहानी सुने अगर आप पूरे नियम से इस कहानी को सुनेंगे तो आपको मरने के बाद परलोक में स्वर्ग का सुक जरूर मिलेगा मैं आपको इस वीडियो में जिन कहानीों को सुनाऊंगी अंत में उन कहानीों की उद्यापन विधी भी बताऊंगी आईए सबसे पहले धैमराजी की प्रामुपुराणिक सत्यकता सुनते हैं एक बार एक गाउं में एक ब्रामन दमपती रहते थे ब्रामन दमपती के दो लड़के थे और एक विद्वा पुत्री थी ब्रामन दमपती बड़े ही गरीब थे लेकिन वे हमेशा अथीती सेवा क्या करते थे हर रोज एक अथीती को भोजन कराने के बाद ही वे भोजन करते थे ब्रामन दमपती ने ये नियम ले रखा था संजोग से अगर किसी दिन अथिती उनके घर नहीं आता तो वे गाए को घास और चिडिया को दाना और कुते को रोटी खिलाने के बाद ही भोजन करते थे तब एक बार की बात है चुमासे का समय था लगातार चार दिन तक बरसाथ होती रही ब्रामन के आगर में अतीती तो क्या चिडिया तक नहीं आई ब्रामन अपने नियम का पक्का था इसलिए उसने चार दिन तक अन्न जल ग्रहन नहीं किया ब्रामन की ये कठोर परिशा थी वे भूको मरने लगा तब भगवान को उसके उपर तया आ गई तब भगवान ने हंस और हंसनी का रूप धारन करके ब्रामन के आगन में आए सुम भगवान विश्नु और माता लश्मी ब्रामन का नियम रखने हेतु आये थी ब्रामन कुटुम ये देख कर बड़ा प्रसन हुआ घर में से दाने लाकर आंगन में डाल दिये लेकिन हंस और हंसनी ने एक भी दाना नहीं चुगा ये देख कर ब्रामन दमपती दुखी हो गए कि तब हंस का वाचा फूटा हंस बोला कि हे ब्रामन देव हम तो मान सरोवर के हंस हैं हम तो केवल सचे मोती ही खाते हैं ये सुन का ब्रामन दुविधा में पड़ गया वे मनीमन सोचने लगा कि हमारे खुट के खाने के फाके हैं सचे मोती कहां से लाएंगे लेकिन ब्रामनी बड़ी ही समझदार थी ब्रामनी ने हिम्मत जुटाई और गाउं के जवेरी के पास गई और अपने घर के कागजाद गिर्वी रख कर सवासेर मोती उधार मांग लाई और लाकर आंगन मेवा खेर दिये हंस और हंसनी ने प्रसनता पूर्व सचे मोती खाए और आशीरवाद दे कर पानी पीकर उड़ गे चार दिन से भूके ब्रामन दमपती ने अपनी बेटी के साथ भोजन खाया भोजन खाने के बाद ब्रामन की बेटी जब बड़तर मांजने आंगन में आई तो उसने देखा कि एक कौने में एक मोती पड़ा रह गया था उसने उस मोती को उठाया और तुलसी क्यारे में डाल दिया दूसरे दिन ब्रामन दमपती रोज की तरह सुबह जल्दी उठे इस नान आदी करके तुलसी क्यारे को सीजने गए तो उसमें देखा कि तुलसी की डाल डाल में सच्चे मोतियों की लड़ी लटक रही थी यह देख कब ब्रामन दमपती और उनकी बेटी आश्चरिये में पढ़ गए ब्रामन दमपती समझ गए कि वे हंस और हंस नी कोई ओर नई सम भगवान विश्नु और वातालक्ष्मी ही थे फिर ब्रामन ने अपने तुलसी क्यारे में से सच्चे मोति बीन कर सवासेर सच्चे मोति जवेरी को ले जाका लोटा दिये और अपने घर के कागजात घर ले आई जवेरी पानीदार सच्चे मोति दे कर बहुत खुश हुआ ब्रमनी मन सोचने लगा कि मैंने तो ब्रामनी को हलके मोती उधार दिये थी लेकिन यह तो मुझे सच्चे पानीदार मोती दे कर गई है जहवेरी ने उन मोतीयों की एक माला बनाई और अपनी लड़की के गले में पहना दिया जहवेरी की लड़की उन मोतियों की माला पहन कर नगर के राजकुमारी के पास उनके महल में खेलने चली गई जब राजकुमारी ने अपनी सहेली के गले में जिल मिलाती मोतियों की माला देखी तो उसने अपने पिता राजा से हट करी कि पिता जी मुझे भी ऐसी ही माला चाहिए राजा ने उसी समय जहवेरी को महल में बुलवाया और उससे कहा कि जैसी माला तुने अपनी लड़की के लिए बनाई है ऐसी ही माला राजकुमारी के लिए भी बना कर के दो जहवेरी चिंता में पड़ गया क्योंकि उसके पास ऐसे पानिदार मोती ओर नहीं थे जहवेरी ने हाथ जोड़ कर राजा से विंती करी और बोला कि हे महाराज ऐसे पानिदार मोती तो हमारे गाव के ब्रामन के घर पर है मेरे पास नहीं है फिर जवेरी ने राजा को पूरी सच्चाई बताई राजा ने उसी समय भ्रामन के घर जाच करवाई तो उसे पता चला कि भ्रामन के आंगन में एक तुलसी क्यारा है उसमें ऐसे पानिदार मोती उगते हैं यह सुन कर राजा ब्रामन के घर एक मंतरी के साथ पहुचा पानिदार मोतियों से लचक्ती तुलसी क्यारी को देखकर राजा को महन आश्चरी हुआ राजा के मन में लालज पैदा हो गया वे सत्ता के जोर पर पूरी तुलसी क्यारी को उठा का ले जाने लगा लेकिन यह क्या राजा के दोनों हाथ तुलसी क्यारे से चिपग गए राजा नहीं सकता था नडूल सकता था यह देखकर साथ हाई मंतरी ने राजा से कहा कि है महाराज मुझे शमा करना चोटी मुँ बड़ी बात कह रहा हूं यह तो ब्रामन के आंगन का तुलसी क्या रहा है उसके तब के प्रताफ और सत के प्रताफ से उसके पानिदार मोती पकते हैं इसलिए आपको यह लालश नहीं करना चाहिए था अगर आप हाथ चुड़ाना चाहते हैं तो आपको ब्रामन से माफी मांगनी होगी तभी आपको मुक्ती मिलेगी यह सुन का राजा को पश्चाताप होने लगा राजा ने उसी समय ब्रामन से अपनी गलती की माफी मांगी जिससे राजा के दोनों हाथ तुलसी क्यारे से छूट गे उसके बाद राजा ने ब्रामन दमपती को खुखू सरादन उपहार में दिया और महल में आ गया इस तरह उनका समय बीतने लगा ब्रामन ने बच्पन में ही अपने दोनों पुत्रों को काशी पढ़ने के लिए भीज दिया था अब समय पूरा हुआ बच्चे बड़े होगे तो वे घर आगे ब्रामन दमपती अब बुजुर्ग हो चले थे इसलिए उन्होंने अपनी माल मिलकियत दोनों भाईयों में बराबर बाड़ दी और तीसरा भाग अपनी बहन को देने का आदेश दिया समय पूरा होने पर ब्रामन ब्रामनी एक एक करके मृत्यू को प्राप्त हो गए दोनों भाईयों ने अपने माता पिता के जीवित रहते बहन को अच्छे से रखा लेकिन माता पिता की म्रत्यू होने के बाद दोनों भाई और भावियां बदल गई और बहन को तीसरा भाग देना विबंद कर दिया माता पिता ने अतिती को भोजन कराने के बाद भोजन काने का जो नियम लिया था वो भी भूल गे परन्तु बहन नहीं भूली, बहन ने ये नियम कायम रखा, उसके आंगन से कोई भी भूका नहीं जाता था वे बड़ी ही धर्म निष्ट थी, वे हर रिकादिशी का उपवास करती थी और पूझापाट करती थी अपनी सामर्थय के अनुसर दानपुन्य करती थी, उसने एक ब्रामन को गवदान भी किया था समय बीता, बहन थोड़ी बिमार रहने लगी तो एक दिन मित्यू को प्राप्त हो गई बहन की मित्यू का समाचार सुन का दोनों भाई आये और उसकी मित्य दहे को शंचान में ले जाने लगे बहन बड़ी ही पवित्र थी, उसकी आत्मा शुद्ध थी इसलिए उसके द्वार किया गया गाय का दान उसको शंचान मातर में वित्रनी नदी पार करा गया उसके द्वार किये गे जुते दान से उसको जरा भी गर्मी सहन नहीं करनी पड़ी उसके द्वारा कियेगे वस्तरदान से गरम सरीयों पर कपड़ा लिप्टा हुआ मिला वह इस पर्ष करते ही पार उतर गई उसके द्वारा कियेगे अन्यदान से उसको भूग कदुग भी नहीं उठाना पड़ा उसकी आत्मा सभी विधन पार करके धर्मराजी की चोखट पर पहुँच गई धर्मराजी ने उसका इसाब किताब देखा और बहन से बोले कि बहन तुने अपने जीवनकाल में खुब दानपुन्य करे वैं तेरा सब यहाँ संजित है लेकिन तुने मेरे नाम का कोई व्रत नहीं किया नहीं मेरे नाम का कोई दानपुन्य किया इसलिए तुझे नरक में जाना पड़ेगा तो बहन बोली कि हे धर्मराजी मुझे आपके व्रत और नियम का पता नहीं था अगर मुझे आप के वरत का पता होता तो मैं उसे जरूर करती हे धर्मराजी आप मुझे साथ दिन के लिए प्रत्वी परपुने भीज दीजिए मैं आप के नाम कवरत करूंगी और दानपुने भी करूंगी हे धर्मराजी अब आप मुझे बताईए कि आपके व्रत की क्या विदिय हैं और ये कब करना चाहिए, कितने दिन करना चाहिए और इसका उध्यापन कैसे करते हैं वो भी बताईए धर्मराजी बोले की बहन मेरा यह व्रत मकर सक्रांती के दिन से शुरू होकर कोई इसे छह मैने में करता है कोई सालबर करता है तो कोई पंदरा दिन करता है तो कोई सवा मैने करता है प्रतेग मनश्य अपनी सामरते के अनुसार इस व्रत को कर सकते हैं व्रत के समय प्रती दिन गी का दिया जलाना चाहिए, हाथ में चावल रख कर मेरी कथा सुननी चाहिए और अंत में व्रत का उजबन करना चाहिए उजबन के समय बास की एक छाबड़ी लेनी चाहिए जिसमें सवा सेर जवार, सवा सेर मोती, सवा सेर वजन की चांदी की नाव, सिड़ी, कपड़े का टुकड़ा, एक जोड़ी कपड़े, सोने या चांदी की मेरी मूर्ती अगर सोने और चांदी की मूर्ती बनाने की सामेर्थे नहीं हैं तो इसे फोटो या तस्वीर भी ले सकते हैं यता शक्ती सभी सामाल लेवें नेविध्य में सवासेर आटे की सूखडी बना करके उसके चार भाग करें एक भाग चोटे बच्चों को देवें दूसरा भाग गाई के ग्वाले को देवें तीसरा भाग प्रसाद के रूप में कुटुम कभिले में बाण देवें और चोथा भाग मंदीर में चड़ा दे तब बहन ने कहा कि हे धर्मराज जी अब आप मुझे साथिंग के लिए प्रत्मी पर छोड़ दीजिए मैं आप के इस्वरत को करूँगी और उद्यापन भी करूँगी उसी समय धर्मराज जी ने उसकी आत्मा को उसकी मृत शरीर में छोड़ दिया नीचे धर्ती पर उसे जलाने की तैयारी हो रही थी कि तबी लश्मी जी बुडिया का रूप धरन करके शमचान में पहुँच गई और उसके भाईयों से बोली कि ठेरो ठेरो अभी इसे आग मत लगाओ मुझे लड़की कम्मू देखना है यह कहते हुई वहशव के पास गई और बहन के मुख पर हाथ फेडने लगी कि तबी बहन उठकर खड़ी हो गई और अंगडाई लेने लगी वहाँ खड़े सबी लोग यह द्रशे देखकर इस्तब्द रहेगे बहन को जीवी दे कर भाई बहुत खुश हुए वे अपने साथ उसे अपने घर ले जाने लगे लेकिन बहन अपने भाईयों से बोली कि भाईयों मैं अपने ही घर में जाऊंगी उसके बहन बुडिया रूपी लक्ष्मी को अपने साथ घर में ले आई बहन बुडिया रूपी लक्ष्मी माता से बोली कि है माता मेरे व्रत के परताब से अब मुझे धर्मराजी के दूस्वर्ग में ले जाएंगे माजी मैं आपको भी सर्ग में ले जाऊंगी उसके बाद बहन घर आए, घर आकर उसने धर्मराजी का वरत करना शुरू किया इस तरह साथ दिन तक वरत करने के बाद उसने साथ में दिन वरत का उद्यापन कर दिया समय पूरा होते ही बहन की म्रतिय हो गई, धर्मराजी के दूत उसे सर्ग में लेगे बहन सर्ग सिधार गई, उस समय घर में जग मगाते दिये जले, आंगर में कक्को के पगलिया मनगे, मोती के सतिया बनेंगे, भाई भावी और अडोसी पडोसी यदे कराश्चरिये में पड़ गई इस प्रकार धर्मराजी के व्रत के प्रताप और दानपुन्य से बहन को स्वर्ग मिला, साथ में बुडिया को भी स्वर्ग मिला, हे धर्मराजी जो कोई भी आपका व्रश अद्दा पूर्व करे, उस पर आप अपनी क्रपादश्टी हमेशा बनाए रखना और उसकी आद्मा को सदगती देना, जय हो धर्मराजी कीजै, चार दर्वाजों की कहानी, एक गाउं में एक सहुकार्णी थी, उसका भरा पूरा परिवार था, साउकार्णी का पूरा परिवार धार्मी प्रवतिका था, साउकार्णी सभी तरह के व्रत उपवाज दानपुन्य करती थी, सभ पहली रोटी गाय को आखरी रोटी कुति को देना नहीं भूलती थी। रोज बेनागा ब्रहमुरुत में उठकर नहा धोकर मंदी जाती। बड़ पीपल सीचती। तुलसाजी को सीचती कता कहानिया सुनती। धर्ती माता की कहानी सुनी उद्यापन किया। धर्मराजी की कहान सुनी साथ में उद्यापन भी किया, एक ब्रामन को गव दान करा, साथी उसने एक ब्रामन की बेटी का कर्ण्यादान किया, कार्तिक मास, माग मास, वेसाक मास और पुष्वत्य मास के उसने इस्तनान किये, वह शादों में पित्रों के नीमित धर्मकर्म करती थी, कवों को शा दोनों हातों से दान करती रही, दान धर्म में उसने कोई कंज्जुसी नहीं छोड़ी। सावकानी के बेटा बहु भी अपनी मा को दानधर्म करने से कभी मना नहीं करते थे सावकानी पूरी उम्र पार करके मरी तब वह भगवान के लोग में पहुंची लेकिन उसे भगवान के चारो दर्वाजे बंद मिले सावकानी जिदर भी जाए उदर ही उसे दर्वाजा बंद मिला चारो दिशाओं में उसके लिए दर्वाजा बंद था या देखकर सावकानी परिशान हो गई उसने सभी दर्वाजे खट-खटाई लेकिन उसके लिए दर्वाजा नहीं खुला थक हार कर वह बोली कि है इश्वर मेरे लिए चारो दरवाजे बंध क्यों है जबकि मैंने अपने जीवनकाल में खूब दान धर्म किये सबी तरह के व्रत उपवास करे धमराजी की कहानी सुनी उद्यापन किया पोपबाई की कहानी सुनी उद्यापन किया धर्ती माता की कहानी सुनी और उद्यापन किया मैंने अपनी जीवन काल में कभी जूट नहीं बोला, कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, फिर मेरे लिए दर्वाजे बंद क्यों हैं, कि तभी वहां आकाश्वाणी हुई, आकाश्वाणी ने कहा कि अरी बुडिया माई, माना कि तुने अपनी जीवन काल में खुब धर्म का इसा कहानी नहीं सुनी, यह क्या होता है, यह कैसे करते हैं, कब करते हैं, और इसकी क्या विदी है, अगर मुझे मालूम होता तो मठाकुर जी के पट खुलवाती, चार दर्वाजों की कहानी सुनती, तभी आका अश्वानी हुई और विश्णु भगवान ने सावकानी से कहा की अरी बुडिया माई मकर सकरांती के दिन ठाकुजी के मंदीर में पट खुलवाते हैं चार चांदी के दर्वाजों का दान करते हैं इसमें चार चांदी के दर्वाजे लगते हैं भगवान के मंदीर का परदा लगता है ब्रामन ब्रामनी के पांच-पांच कपड़े और सु अकाश्वानी ने कहा कि बुडियामाई तु अपने बेटा बहु को सपन में जाकर कह दे अगर वे तेरे लिए ये सब कुछ कर दे तो तेरे लिए दरवाजे खुल जाएंगे तभी सावकार्णी की आत्मा उसी समय मृत्यू लोग में अपने बेटे के सपन में गए और पूरी बात बताए कि बेटा मेरे लिए भगवान के यहां सभी दरवाजे बंध हैं बेटा तुम्हें मेरा एक काम करना होगा जब तक तुम मेरा ये काम नहीं करोगे तब-टक मेरी आत्मा भटकती रहेगी मेरे लिए तो चारों पटबंध हैं तब सपन में ही बेटा अपनी मा से बोला कि मा बताओ मैं क्या करूं जिसे की तुमारी आत्मा को शांती मिले तब सावकानी बोली कि बेटा तुम चार चांदी के दरवाजे बनवाना साती ब्रामन ब्रामनी के पांच-पांच कपड़े मिठाए कर डबा दक्षिना के रुपे रखना ठाकुर्जी के मंदीर का परदा सिल्वाना और मंदीर में जाकर पट खुलवाना कता कहानी सुनना ये सभी सामान ठाकुर्जी के मंदीर में चड़ा देना सुबह होते ही बेटे ने अपने सपन वाली बात अपनी पतनी को बताई तब बेटा बहु नहाधो कर सारा सामान लेकर मंदिर में गए और मंदिर के पट खुलवाए पूजा करी चार छोटे छोटे चांदी के दरवाजे चड़ाए ब्रामन ब्रामनी के पांच-पांच कपड़े सुहाग की पिटारी मिठाय कर डबा दक्षिना के रुपए और नारील चड़ाया जैसे ही बेटा बहु ने सारे काम करे कि तभी सावकार्नी के लिए एक केक करके सारे दरवाजे खुलते गए जब सावकार्नी ने पहला दरवाजा खोला तो उसमें गंगा यमना बैरे थी सावकार्नी गंगा यमना में खूब नहीं धोई फिर उसने दूसरा दरवाजा खोला तो उसमें ठाकुर्जी विराजमान थे सावकानी ने वहां बैट कर खुब तन्मन से सेवा पुझा करी, पाट करे, भजन करे फिर उसने तीसरा दर्वाजा खोला तो उसमें चपन भोग पड़े थे सावकानी ने भगवान को ठाकुर जी को भोग लगाया फिर खुद प्रसाद खाया फिर उसने चोथा दर्वाजा खोला तो उसमें सोने की खाड पर मुलायम रजाई गद्दे कंबल पड़े थे सावकानी सोने के पलंग पर मुलायम रजाई गद्दों पर सो गई कि तबी आकाश्वानी हुई भगवान ने बुडिया माई से पूछा कि बुडिया माई तुझे बैकुंट में सुक मिला या नहीं सावकानी बोली कि है इश्वर ऐसा सुक तो मैं हर जान्व में जाती हूँ ये भगवान जसा सुक सावकानी को मिला वैसा हम को भी देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भढ़ने वाले को, घर्तिओ तो पुरियो, पुरियो तो परवान चड़े, बुले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे आईए आज हम धर्ति मात की कहानी सुनते हैं, एक बार एक बुडिया माई थी, वह बड़ी ही धार्मिक प्रवती की थी, वह सभी तरह के व्रत उपवास और दानपुनी किया करती थी, पीहर ससुराल में सभी तरह के नेक्चार लेना देना करती थी, पूनम अमावश्या एका दशी के व्रत करें और सब के उद्यापन भी करें, यहां तक कि धर्मराज जी की कथा कहानिया सुनी और उद्यापन किया, चित्रगुप्त जी की कहानी सुनी और उद्यापन किया, पूपवाई की कहानी सुनी और उसका भी उद्यापन कर दिया, जितने भी व्रत उसने करे एक एक करके उसने सब के उध्यापन कर दिये तब एक दिन उसका देवलोग गमन हो गया जब वे धर्मराजी की नगरी में पहुची तो उसे खड़े रहने के लिए जमी नहीं मिली वे पूरे समय अधर में ही जूलती रही तब बुड़िया माई ने धर्मराजी से विंती करी कि हे महाराज यहां जितने भी लोग मिलत्यू लोग से आए हैं सब धर्ती पर खड़े हैं बस मुझे ही धर्ती पर खड़े रहने का इस्थान नहीं मिला जबकि मैंने अपने जीवन काल में कोई पाप नहीं किया सभी तरह के मैंने वृत करे उपवास और दानपुन्य करे नेकचार करे बेटियों भतीजियों और भांजियों के मायरे भरे तब धर्मराजी बुड़िया माई से बोले कि अरी बुड़िया माई तु सच कहती है तूने सभी नेकचार करे लेकिन तूने धर्ती माता के नाम की न तो कहानी सुनी न वृत किया और नहीं उद्यापन किया तूने दो फुट धर्ती मोल नहीं ली इसलिए तेरा कहना सच है इसलिए यहां जितने भी लोग मित्यू लोग से आए हैं उन्होंने धर्ती माता की कहाने सुनी वरत किया और उद्यापन किया और दो फुट धर्ती मोल ली थी इसलिए इन्हें यहां धर्ती पर खड़े रहने का इस्थान मिला है और तू बीच अधर में ही जूल रही है तब बुडियामाई ने धर्मराजी से कहा कि मुझे इस वरत के बारे में मालूम नहीं था हे धर्मराजी अगर मुझे इस वरत के बारे में पता होता तो मैं जरूर रत करती और धर्ती मोल लेती और रत का उध्यापन भी करती तब धर्मराज जी ने बुडियामाई से कहा कि अरी बुडियामाई धर्ती माता की कहानी साथ दिन तक सुननी चाहिए इसमें सवा मीटर लाल कपड़ा, सवा मीटर सफेद कपड़ा लेते हैं सवा मीटर ही जमीन को खोद करके ये दोनों कपड़े बिचाते हैं फिर उसके उपर लाल और सफेद कपड़ा बिचाते हैं कपड़े के उपर रोली से छीटा देते हैं, चावल की धेरी रखते हैं, मूली का टुकडा रखते हैं, नारियल रखते हैं शद्दा अनुसा दक्षीना के रुपय रखते हैं मीठे में पताशा, गुड़ और मिठाई रखकर साथ दिन तक किसी ब्रामनी से कहानी सुनते हैं उसके बाद वृत का उध्यापन करते हैं उध्यापन में ये सबी सामान देते हैं साथ में ब्रामनी के पहने के लिए साड़ी, पेटी कोड, बिलाउज, तोलिया और रुमाल भी देते हैं और जिस ब्रामनी से साथ दिन तक कहानी सुनते हैं, उसे ये सारा सामान देते हैं तब बुडियामाई धर्मराजी से बोली कि है धर्मराजी, अब आप मुझे साथ दिन के लिए वापस मित्यूलोक में भेज दीजिए मैं धर्ती माता की कहानी सुनूंगी, व्रत करूंगी और उध्यापन करूंगी और वापस आऊंगी तब धर्मराजी ने बुडियामाई की आत्मा को वापस उसके शरीर में छोड़ दिया धर्ती पर उस बुडियामाई को जलाने की तैयारी हो रही थी कि तभी धर्मराजी ने बुडियामाई की आत्मा वापस उसकी दह में छोड़ दी जैसे ही मृत्यू लोग में बुढिया की दह में हल चल हुई वहां खड़े सभी लोग डर कर भागने लगे बुढिया माई ने अपने बेटा और पोतों से कहा कि तुम जल्दी से मुझे घर ले चलो दह मिराज जी ने मुझे साथ दिन के लिए धर्ती पर भीजा है मैं साथ दिन तक धर्ती माता की कहानी सुनूंगी व्रत करूंगी और उद्यापन करूंगी और वापस यमलोक में चली जाओंगी तब शम्षान में खड़े सभी लोगों ने बुढिया माई से पूरी बात पुछी तब बुढिया माई ने सभी को पूरी सच्चाई बताई सभी लोग बुढिया माई को लेकर वापस घर आये गराने के बाद बुडिया माई ने एक ब्रामनी से धर्ती माता की कहानी सुनी, सवा मीटर जितनी धर्ती खोदी, उसके उपर सवा मीटर लाल कपड़ा फिस सफेद कपड़ा बिचाया, रोली मोली चावल गुर दक्षीना के रुपय रखे, साथ दिन तक ब्रामनी से कहानी उसे पूजा के सारे सामान दे दिये, साथ में स्वादिष्ट भोजन कराया और बिलाउज साड़ी पेटिकोट रुमाल तोलिया भी दिया। बुडिया माई उसमें बैटका धहमराजी की चोकट पर पहुँच गई। सभी ने बुडिया माई का स्वागत किया। धर्ती माता ने उसे फूलों का हार पहनाया। इस प्रकार बुडिया माई को खड़े रहने की जगह मिली। इसलिए हम सब को भी धर्ती माता की साथ दिन कहानी सुननी चाहिए, व्रत करना चाहिए और उसके बाद में व्रत का उद्यापन करना चाहिए ताकि मरने के बाद हमें भी खड़े रहने का इस्थान मिल सके। घड़ती हो तो पुरियो पुरियो तो परवान चड़े भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। पोपा पूपा भाई को पता चला कि उसके भाई भावी उसकी शादी करना चाते हैं तो पूपा भाई ने अपने भाई भावी से शादी करने से इनकार कर दिया पूपा भाई ने अपने भाई भावी से कहा कि मैंने आज जीवन कुमारी रहने कपरण लिया है इसलिए मैं विवा नह जाया लेकिन वह नहीं माने पोपा भाई ने अपनी भाइया भावी से कहा कि आप मुझे जंगल में जोपड़ी बना कर के दे दो मैं अपनी बाकी की जिंदिगी वहीं भक्ती करके बिताऊंगी तो उसके भाईया भावी ने अपनी बहन के लिए जंगल में जोपडी बना कर के दे दी अब पूपाबाई गाओं के लोगों की भीड बकरिया और गाई चराने लगी बदले में वे लोग उसे गवाली देने लगे जिसे पूपाबाई का गुजर बसर चलने लगा खाली समय में वे पूजापाट करने लगी इस तरह समय व्यतित होने लगा एक बार उस नगर का राजा शिकार खेलते समय उसी वन में पहुँच गया जहाँ पूपाबाई की जोपडी थी राजा को भूप्या सताने लगी तब राजा ने जंगल में जोपडी देखी तो वे जोपडी के पास आया और जोपडी का दर्वाजा खटकटाने लगा जोपडी का दर्वाजा खटकटाने पर अंदर से पूपा बाई बोली की कौन है जोपडी की बाहर से राजा ने कहा कि मैं इस नगर का राजा हूँ दर्वाजा खोलो तब पूपा बाई बोली की आप ज अपना पूरा जीवन ब्रह्मचारिये का पालन करके बिताने का निश्चे किया है आप यहां से चली जाइए लेकिन राजा ने हट पकड़ ली राजा ने जोपड़ी का दरवाजा तोड़ दिया और जबर दस्ती पोपाबाई को गोड़े पर बिठा कर महल में ले आया महल में आते ही राजा का سारा राजपाट मिटी में मिल गया तब उस राजा की अन्यरानिया राजा से बोली कि है महाराज आप इसे जहां से लाए हैं इसे वापस वहीं छोड़ाईए तब राजा पोपाबाई को वापस छोड़ने जाने लगा कि तबही महापाप की नदी आ जिसमें राजा डूब कर मर गया, तब पोपाबाई को लेने यम लोग से खुद धर्वराजी देविमान में लेने आए, और वहीं यम पुरी के पास पोपाबाई की नगरी बसा दी, जहां पोपाबाई के लिए स्वर्ण का सिंगासन लगाए गया, स्वर्ण का महल तयार किय जिसमें स्वर्ण के खंबेते स्वर्ण की छत्री थी, सबी चीजें स्वर्ण की बनी हुई थी, इस तरह समय व्यती थोड़ी लगा, तब एक बार मृत्यू लोग में एक सावकार दमपती की म्रती हुई, तब एक बार एक सावकार दमपती मरने के बाद धमराजी की पूपवाई गथा करी और उसका उद्यापन करेंगे उसके बाद धर्मराजी ने उन्हेंप व्रत की पूरीविदी बताई पूरीविदी जानने के बाद धर्मराजी ने उनों को वापस धर्ती पर छोड़ दिया उसके बाद उन्होंने साथ दिन ते पोपाबाई की कथा सुनी लेख राई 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 रो और राज पोपाबाई रो साथ दिन बाद उन्होंने व्रत का उद्यापन किया दो कासे के कटोरे लिये जिसमें एक में काले तिल और एक में राई भरी पाँच पाँच कपड़े रखे और दक्षिना के रुपय रखे जिने एक ब्रामणी को दिया साथ दिन बाद उन्होंने व्रत का उध्यापन कार दिया सावकार दमपती की मेत्ती हुई तो अब की बार उन्हें लेने के लिए देव विमान आया और उनके सागत के लिए सम पुपाबाई फुलो का हार लेकर खड़ी हो गई इससे सावकार दमपती को सीधे मुक्ष की प्राप्ती हुई इसलिए प्रतेग मनश को धर्मराजी की कहानी के साथ साथ दिन तप पुपाबाई की कहानी भी सुनी चाहिए और एक कासे के कटोरे में राई और एक कासे के कटोरे में कालेती रखकर उस पर दक्षिना के रुपर रखकर एक ब्रामन को देने चाहिए ये दोनों चीजे कटोरे के साथ दान में दी जाती है धर्मराज जी की सभी कता कहानियों के साथ में चीक माता की कहानी जरुर सनी चाहिए आईए अब हम चीक माता की कहानी सुनते हैं एक बार एक गाओं में एक साहुकार का बेटा था वै शहर से कमाकर घर वापस लोट रहा था लोडते समय उसे रात हो गई आगी घना जंगल था तो उसे एक मंदिर दिखाई दिया साहुकार के बेटे ने सोचा कि रातरी इसी मंदिर में बिता लेता हूं वह उस मंदिर में गया और चबुतरे पर जाकर सो गया उस मंदिर में एक पेड के बिल में एक साप का जोड़ा रहता था साप को सावकार के बेटे पर दया आ गई पूरी रात वह उसकी रखवाली करता रहा क्योंकि उस मंदिर में रातरी में जंगली पशु आते थे तो साप सावकार के बेटे की रखवाली करता रहा सुबच जब सावकार का बेटा सोकर उठा तो उसने देखा कि एक साप उसकी रक्षा कर रहा है सावकार के बेटे को साप परदया अगई सावकार के बेटे ने वहीं ग्वाले से दूद लेकर साप को दूद पिला दिया उसके बाद साप ने अपनी सरपणी से कहा कि मैं अब डसने के लिए जाता हूं सरपणी बोली कि मैं भी आपके साथ चलूँगी लेकिन साप ने कहा कि तुम कहा भटकती फिरोगी तुम यही रहो मैं तुमारा भोजन यही ले आऊंगा तो सर्पनी बोली की ठीक है अगर आप जाना चाते हैं तो चले जाईए लेकिन आप लक्षमन रेका खींच कर के जाईए क्योंकि आपके जाने के बाद जंगल में से छोटे मोटे सांब बिच्चु गोईरे मेरे पास आते हैं और हसी मजा करते हैं मुझे हसी मजा पसंद नहीं तब सर्पने अपनी पूँच से वहाँ एक लक्षमन रेका खींच दी और चला गया सावकार का बेटा पेड़ के पीछे खड़ा यह सब कुछ बाते सुन और देख रहा था अभी सर्प जादा दूर भी नहीं गया था कि वहाँ बहुत सारे चोटे मोटे साम बिच्चु गोईरे अजगर आ गए खुद सर्पनी लक्षमन रेका पार करके उनके पास हसी ठटा करने पहुँच गई सावकार के बेटे को यह बात पसंद नहीं आई अभी यह सर्पनी अपने साम से कह रही थी कि इसे हसी मजाग पसंद नहीं और अभी यह खुद ही हसी ठटा करने के लिए लक्षमन रेका पार करके आ गई तो सावकार के बेटे ने साथ चोटे चोटे पत्थर उठाए और सर्पनी को दे मारा और घर चलाया उधर सावक के वापस आते ही सर्पनी को भवन में जाकर बैठ गई सावक ने अपनी सर्पनी से इसका कारण पूचा तो सर्पनी बोली कि आप आज उसी सहोकार के बेटे को डसकर आईए जिसकी कल रात आपने रक्षा करी थी तब सावक बोला कि क्या हुआ पूरी बात बता तब सर्पनी बोली कि आपने तो पूरी रात उसकी जाग कर रक्षा करी लेकिन वह मुझे साथ पत्थर मार कर गया है जब तक आप उसे डसोगे नहीं मैं अन जलकरहन नहीं करूँगी इसलिए आप उसे डस कराईए यह सुन कर साप को भी क्रोध आ गया सापने सर्पनी से कहा कि मैं अभी जाता हूँ और उस सावकार के बेटे को सबक सिखा कर कियाता हूँ ऐसा कहकर साप सावकार के बेटे को डसने के लिए निकल गया उदर सावकार का बेटा संध्या के समय भोजन करने बैठा मा पास में बैठ कर पंखा जल रही थी और उसकी पतनी भोजन परोसने के लिए थाल लेकर आई कि तभी साब वहाँ पहुच गया साब ने देखा कि सावकार भोजन कर रहा है तो साब ने सोचा कि मैं इसे पहले भोजन कर लेने देता हूँ तब तक मैं परेंडे में बैठ जाता हूँ उसके बाद साब वही परेंडे में कुंडली मार कर बैठ गया बहु ने जैसे ही भोजन परोसा की उसे चीक आगई मा ने भोजन परोसने से मना कर दिया दूसरी बार बहु पानी का गिलास भरने उठी तो उसे फिर से चीक आ गई, मा ने फिर से पानी का गिलास रखने से वना कर दिया, थोड़ी देर बाद बहु फिर उठी तो उसे फिर तीसरी बार चीक आ गई, मा ने फिर भोजन परोसने से इनकार कर दिया, यह देख कर सावक करने वाले लोग पसंद नहीं तो आप लक्षमन रेका कीच कर जाएए बिचारा साप तो अपनी पूँच से लक्षमन रेका कीच कर चला गया लेकिन साप के जाने के बाद कुछ सरपणी साप बिच्चु गोईरे और अजगर से हसी ठीटोली कर रही थी और स्वंग लक्षमन में बैठा सुन रहा था कि तभी साप को पश्चाताप हुआ तभी वहां सर्प अपने असली रूप में प्रकट हो गया और सावकार के बेटे को कहा कि मर्तुम से प्रसन हुआ तुम कोई तीन वर्दान मांग लो सावकार का बेटा और उसकी मा और बहु ने सर्प देवता क को प्रणाम किया तब उन्होंने धन, पुत्र, और इश्वरिय और यश मांगा तो साप ने उन्हें ततास्तु कहा और वहां से अंतरध्यान हो गया साप वापस सर्पणी के पास आया और आते ही अपनी सर्पणी की नाग काट ली और अपनी सर्पणी से कहा कि तुने मुझ धार में ब्रश्ट हो जाता इस प्रकास अहुकानी ने छीक का नियम रखा तो उसके बेटे की जान बज गई इसलिए अगर छीक आ जाए तो थोड़ी देर के लिए शुब काम को टाल देना चाहिए छीक का नियम रखना चाहिए आड़ी बाड़ी की कहानी आड़ी बाड़ी सोना रिवाड़ी जीमे बैठी कान कुहारी कान कुहारी काई पूजे दसा माता की बाड़ी पूजे दिहारी बाड़ी की बाड़ी पूजे गजानन भगवान की बाड़ी पूजे सुरज भगवान की बाड़ी पूजे विश्नु भगवान की बाड़ी पू संतोसी माता की बाड़ी पुझे, 33 कोटी देवताओं की बाड़ी पुझे, बाड़ी पुझे से काई होवे, अन होवे, धन होवे, लाज होवे, लाज होवे, लाब होवे, रिद्धी होवे, सिद्धी होवे, साई जी को साथ होवे, पुता को परिवार होवे, दोईता होवे, पोता होगे, दोईता के लिए, खीरखंड रांदयये, पोता होगे, राबड़ी रांदयये, खाटी लाग, राबड़ी, मिठी लाग, किट चड़ी-चड़ाई, लेकियावे, गोरी ढूड विनायक, ढूड़ना भलला भांडना, सोना कढ़ाकना, रिमता जिमता, दूद में बहु परो से सासु जी में, सासु परो से बहु जी में, सासु खाटले, बहु पाटले, मंदरिया, मंदराली बात, गलिटेका का हार, आबात कटे की है, अमुल्या की डाल की कवे, सरोवर की पाल की कवे, अने की आटे की कवे, जल की लोटे की कवे, तुलसी की क्यारी की कवे, एक मन का लड़ू ने बन पावत तो बारह मन की बात लेकर बारह सेर का लड़ू कर चेह मन की बात लेकर छे सेर का लड़ू कर बारह सेर में तीन सेर गुर, तीन सेर गी, छे सेर आटा लेकर बारह मन का लड़ू कर एक पाणी का पनिहार की, एक रमता वालक न देव, एक गाई का गवाला न देवा, एक सास की, एक बेटे की, एक बहु की, एक मा की, एक बहन की, एक भाई की, एक पुरानी ओड़त, एक छाने के छनियार, इद समाता के घड़े रखे, एक तुलसा के क्यारे में रखे, एक समय वरत कर खाओ, जो करम को पाड, जो धरम को या बात कवे, खा प्यागुणी गोबर्दे चोर्णी आकानू आका चोरिय थारगर को धार में थाने लगे मारेगर को धार में मने बढ़ाओ पीपल पूजो पनोती बरवर मोधियों का थाल दुख दरकम कर जो राजपर दी जो उटो बहु बेटी गिलोसु को कामण गाओ कामण की आवहात इस लपकानों लपको फल मिले तपकानों तपको फल मिले मानमा की काणी कथा वरत को फल मिले नगर वसेरे जो करे मलमल धोगय ताप ताता मांडा लापसी देसी नारी मा मादेवन अमावसी देसी नारोद्वार का को नाथ मिठा मिठा गास व्रंदावन को वास देकुंटा को यो देसी मारोबीन बंदी देना नाथ पाँच कुल्टी छटी रास मेरे जी स्रीक्रशने के पास डालू पाणी हो जाएगी जड़ से निकल जाओ मेरा जी तुलसी जी की कहानी आईए आज हम तुलसी जी की एक सत्य कथा सुनते हैं एक बार एक गाओं में एक साहुकार अपने पत्नी बेटी और बुड़ी मा के साथ रहता था साहुकार ने बड़ी ही धार्मी प्रवती की थी वह रोज सुब़ ब्रहमुरत में उड़ती इसना नाधी करके तुलसाजी को सीश्ती दिया बाती करती सुर्य नारैन भगवान को अर्थ देती ठाकुर जी की सेवा पूजा करती भोग बनाकर के भोग लगाती जब बेटी सावित्री अपनी मा को पूजा पाट करते देखती तो वह भी ऐसा ही करने लगी वे सभी सुखी जीवन जी रहे थे लेकिन शायद भगवान को कुछ और ही मंजूर था एक दिन सहुकानी अग्याद बिमारी से चल बसी कुछ मैनों के बाद परिवार वालों के दबाव में आकर सहुकान ने दूसरा विवा कर लिया सोतेली माने एक साल तक तो सावित्री से अच्छा बरताव किया लेकिन जब उसकी खुद की लड़की हो गई तो वे सावित्री से सोतेला बरताव करने लगी घर का सारा कामकाज वे सावित्री से करवाने लगी जाड़ू, पोचा, बरतन, कपड़ा, इत्यादी सावित्री का पाटशाला जाना भी बंद करवा दिया लेकिन सावित्री कुछ नहीं बोली जैसा छोटी मा कहती वे वैसा ही करने लगी घर के कामगाज के साथ वे तुर्साजी की सेवा पूजा दिया बाती करती रही सुरज भगवान को अर्दे देती रही जैसा उसकी मा पूजा पाट करती थी ठीक वैसे ही सावित्री भी पूजा पाट करने लगी रात्री में वे अपनी दादी के पास जाकर सोती उसकी दादी उसे खूब लाड़कोड करती उसे मा का और दादी का सब के हिस्से का प्यार करती थी समय अच्छे से बीत रहा था लेकिन शायद भगवान ने सावित्री की परिश्य कठोर करने का नेन्य ले लिया ऐसा ही लग रहा था तब एक दिन दादी बीचल वसी सहुकार बड़ा ही लाचार मैसुस करने लगा उसने अपनी दूसरी पत्नी को बहुत समझाया कि सावित्री के साथ इतना कठोर बरताव न करे लेकिन वे नहीं माने जब सावित्री विवा लायक हुई तो सोतेली मा ने सावित्री के लिए गरीब से गरीब घर ढूंडा ताकि कोई दहेश न देना पड़े तब एक गरीब लड़के से सोतेली मा ने अपनी सोतेली बेटी सावितरी के फेरे पठकवा दिये साहुकार ने अपनी बेटी को धेरो आशिरवा दिया जब सावितरी विदा होकर सुसराल जाने लगी तो सोतेली मा ने अपनी सोतेली बेटी सावित्री से कहा कि अरी जाती जाती अपनी तुलसी का पोधा भी लेती जा मेरे पास इतना समय नहीं जो रो तेरी तुलसी के पोधे को सीचु दिया बाती करो तब सावित्री ने खुशी खुशी अपने तुलसी के पोदे को उठा लिया और ससुराल आ गई उसी समय तुलसी रूप में माता लश्मी सहुकार के घर से सावित्री के साथ उसके ससुराल में आ गई ससुराल में बहु के प्रवेश के साथ ही खुश्यों ने दस्तक दे दी सावित्री के पती को अच्छी सरकारी नोकरी मिल गई ससुर एक बहुत पुराने जमीन जायदात के केस में जीत गए सास की ला इलाज बिमारी ठीक हो गई तीन तीन कुवारी नंदों की बहुत अच्छे पैसे वाले घरों में शादियां हो गई सावित्री को दो साल में दो बेटे हुए अब सावित्री नगर से ठानी कहलाने लगी माता तुलसा के आशिरवास से उसके घर में धन धान्य नोकर चाकर हाती घोड़े उट सब हो गे उदर दूसरी तरब सावित्री के सोतेली मा के बहुत बुरे हाल हो गे सावकार का व्यापार ठप हो गया घर, मकान, गाड़ी, दुकान सब निलाम हो गे वे करजे में डूब गे व्यापार में घाटा लगने से सहुकार को सद्मा लगा जिससे हिद्य घात से वचल बसा अब सोतेली मा अपनी बेटी के साथ लोगों के घरों में जाड़ों पोचा करने लगी और पेट पालने लगी हे मातुलसा जैसे आप सावित्री की पुजा पार्ट करने से प्रसन हुई वैसे हमसे भी होना कहाने कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भनने वाले की एक बार एक गाउं में एक वणिक सेर सेठानी थी सेर सेठानी बड़े ही पैसे वाले और अमीर थी पूरे गाउं में उनकी बहुत इच्चत थी धन, धान्य, वेभव, सुक, सम्रद्धी, कीर्थी सब कुछ था लेकिन सेड सिठानी के कोई ओलाद नहीं थी शादी के तीस वरस बीद गे घर में माल मल्कियत का कोई धनी दोरी नहीं था सेठानी ने एक दिन सोचा कि हमारे पास इतना धन दोलत है लेकिन इसका कोई उत्रा अधिकारी नहीं तब एक दिन सेठानी ने सेड जी से कहा कि है स्वामी आप मुझे एक गाई लाकर दीजिए मैं गाई की सेवा पानी करना चाती हूं ताकि हमारा अगला जन्म सुधर सके पूरा समय मैं घर में अकेली रहती हूं मेरा मन नहीं लगता गाई की सेवा पानी करोंगी गोबर पोटे उठाऊंगी तो मेरा दिन अच्छे से निकल जाएगा तो सेड जी ने हामी भर दी लेकिन पंद्रह दिन निकल गे सेड जी ने गाई लाकर ही नहीं दी तब एक दिन सेठाणी सोने चांदी की दुकान पर गई और वहां से एक चांदी की गाई लेकर आई साथी चांदी की गाई के लिए सोने के जेवर घड़वा कर लाई गाई के लिए सोने की पायल, गले की कंठी, गले का हार, माथे का मुकुट और सुन्दर सुन्दर रेश्मी कपड़े सिल्वा कर के लाई अब सेठानी पूरे समय गाई की सेवा पूजा करने लगी रोज गाई की पूचा करती कहानी सुनती हलवा पुड़ी खीर बनाती भोग लगाती और घर के बाहर आने जाने वाली गाई को वे भोग खिला देती अब सेठानी का समय गाई की पूचा पाड़ करने में बीतने लगा इस तरह पूरा एक साल हो गया तरह सेठानी सेठ जी से बोली कि है स्वामी मुझे गाई की पूचा करते हुई एक साल हो गया है मैं गाई का उद्धापन करना चाती हूँ आप कल गाउ में से एक ब्रामन को भूजन की कह कर आना सेठ जी ने हामी भर दी तब सेठ जी गाउ में एक पंडित को बुलाने गए और बोले कि है पंडिजी महराज है पंडिजी महराज मेरी पत्नी गाई का उद्धापन करना चाती है आप कल मेरे यहां भूजन करने के लिए आना ब्रामन ने हामी भर दी तब शाम को ब्रामनी अपने पती से बोली कि है स्वामी आप तो कल यजमान के यहां जीमने जाएंगे और हम भी प्रसादी खाने मंदिर में जाएंगे तो ब्रामन बोला कि अरी भागवान मैं कल सेठ जी के यहां भोजन करने नहीं जा रहा तो ब्रामनी बोली कि क्यों आप सेड़ जी के यहां खाना खाने क्यों नहीं जाएंगे तो पंडित बोला कि अरी भागवान सेठानी गाय का उद्यापन कर रही है कल मुझे वह भोजन खिला कर गाय दान में देगी भागवान हम एक छोटी सी जोपड़ी में रहते हैं मैं तुम सब के भोजन का इंतजाम बड़ी मुश्किल से कर पाता हूं गाय को हम क्या खिलाएंगे पिलाएंगे और गाय को कहां बाधेंगे भागवान गाय को कभी छाया में तो कभी धूप में बाढ़ना पड़ता है अगर मैं गाय की सेवा पानी अच्छे से नहीं कर पाऊंगा गाय को अच्छे से खिला पिला नहीं पाऊंगा तो मेरे उपपर गाय की हत्या का पाप चड़ जाएगा भागवान गाय में 33 कोटी देवी देवताओं का वास होता है इसलिए मैं सेठानी के यहां भोजन करने नहीं जाओंगा दूसरे दिन सेठानी ने गाय के उद्यापन के लिए दो तामे के ड्रम खरीदे एक दलिय की बोरी खरीदे पंडी जी को देने के लिए पांच कपड़े खरीदे और गाय को खिलाने के लिए दलिया और गुड खरीदा सुब़ जल्दी उठका इस्तान आदी करने के बाद पंडी जी को खिलाने के लिए तरह तरह के वेंजन बनाए सुबह से दोपहर हो गई लेकिन पंडी जी भोजन करने नहीं आए सेठानी ने सेड़ जी से कहा कि हे स्वामी आपने पंडी जी को भोजन की बोली थी या नहीं दोपहर हो गई अभी तक पंडी जी भोजन करने नहीं आए सेड़ जी ने कहा भागवान मैंने बहुत अच्छे से बोला था सेड़ जी बोली कि मैं खुच जाकर बुला कर लाती हूँ सेड़ जी बोले कि अरे भागवान तू कहा जाएगी मैं दुकान के नोकर को भेज कर बुला लेता हूँ तब सेड़ जी ने दुकान के नोकर को पंडीजी को बुलाने के लिए भेजा दुकान का नोकर पंडीजी के घर गया और बोला कि अरे पंडीजी महाराज क्यों आप अपना नुकसान करवा रहे हैं मेरे सेड़ सेठानी ने आपको भोजन के लिए बुलाया था और आप भोजन कने नहीं आए, मेरे सेर सेठानी आपको चांदी की गाय, गेहूं, गुड की बोरी और दो बड़े बड़े तामे के ड्रम देंगे, साथ में नकद नारायन और आपके कपड़ी और दक्षीना भी देंगे, यह सुन कर पंडी जी खुश हो गया, मनीमर सोचने लगा कि चलोक चांदी की गाय मिलेगी, अन धन मिलेगा, तो कोई दिकत ही नहीं है, पंडी जी उसी समन ओकर के साथ सेर सेठानी के घर भोजन कने के लिए आ गया, सेठानी ने पंडी जी का खूब आदर सतकार किया, तरतरे के वेंजन खिलाए, विदा में चांदी की गाय पंडी के सोने चांदी के गहने कपड़े, दलिये और गुड की बोरी, पानी के लिए दो तामे के ड्रम, पंडी जी के कपड़े और दक्षीना के रुपए दिये, साथी खूब सारा भोजन भी दिया, पंडी जी ये देख कर बहुत खुश हुआ, पंडी जी ने सेर सेठान की एक साथी म्यतिव हो गई, जब उनकी आत्मा यम मार्ग में जा रही थी, तो रास्ते में वेतरनी नदी आई, तबी उनके सामने वही चांदी की गाय आकर खड़ी हो गई, सेठानी सेर जी से बोली, कि है स्वामी आप इस गाय की पूँच पकड़ लीजे, हम वेतरनी उनों सेर सेठानी ने चांदी की बनी गाय की पूँच पकड़ ली और बड़े ही आराम से वेतरनी नदी पार कर ली, तब सेर जी ने सेठानी से कहा कि अरी भागवान, तेरा मृत्युलोग में किया गया, चांदी की गाय का उध्यापन आज काम आ रहा है, तेरी वज़े से आज हमने पेतरनी नदी पार कर ली, तू धन्य है, मेरे पास इतना धन ता, फिर भी मैंने अपने हाँ से एक ठेला किसी को दान में नहीं दिया, जहो गाय माता की, दोलिय की कथा, एक गाओं में एक भ्रामन दमपती थे, भ्रामन रोज भिक्षा मांग कर लाता, वस साथ ग भ्रामन भ्रामनी गरीबी से बेहत दुखी रहने लगे, तब एक दिन भ्रामनी अपने पती से बोली कि है स्वामी, अब आप बाहर गाओं जाकर भिक्षा मांग करें, हो सकता है कि वहाँ आपको जाता भिक्षा मिले, कल मैं आपको चार रोटी बना कर के दे दूँगी, आ अप सुब जल्दी उठकर बाहर गाओं चले जाना, दूसरे दिन भ्रामनी ने चार रोटी बना कर के ब्रामन को पोटली में बांध कर के दे दी, भ्रामन रोटी की पोटली लेकर बाहर गाओं बिक्षा मांगनी चला गया, ब्रामन जंगल के रास्ते से जा रहा था, कि वह एक पीपल के पेड़ के नीचे चबुत्रे पर मातालश्मी और घट जी चोपड़ पासा खेलते हुए मिले। जब ब्रामन उदर से गुजरा तो मातालश्मी ने ब्रामन से कहा कि अरे ब्रामन रुको, हम चोपड़ पासा खेल रहे हैं, तुम यहां बैट जाओ। जब खेल समाप्त हो जाए तो तुम बताना कि हम दोनों में से किसकी जीत और किसकी हार होई। ब्रामन बड़ा ही भूला था, वे वही बैठ गया। ब्रामन का ध्यान पूरे समय मातालश्मी को निहाने में ही बीट गया। उसने तो खेल की तरब देखा भी नहीं कि कौन जीत रहा है और कौन हार रहा है। वे पूरे समय यही सोचता रहा कि मातालश्मी ने कितने सारे स्वर्ण के आभुशन पहन रखे हैं। घरजी के पास तो कुछ भी नहीं। वे मनीमन सोचने लगा कि चाए किसी की भी जीत हो। मैं तो मातालश्मी को ही जितवा दूगा। इस त कि है मातालश्मी आपकी जीत हुई है। मातालश्मी ने जट से अपने गले से नो लड़ सोने का हार उतार करके ब्रामन को दे दिया। ब्रामन सोने का हार पाकर बहुत खुश हुआ और घर की वो चल दिया। घर आकर ब्रामन ने सोने का हार अपनी पतनी को पकड़ाया और पूरी बात बताई ब्रामनी सोने का हार पाकर बहुत खुश हुई रातरी में ब्रामनी ने सोने का हार कुटी पर टांग दिया और सो गए दूसरे दिन सुबह पडोसन चुले की अगनी लेने ब्रामन के घर आई उसने कुटी पर सोने का हार टंगा देखा तो वह चुप पर उसी पेड़ के पास गया, वहाँ वापस माता लश्मी और घर जी चोपड़ पासा खेल रहे थे, ब्रामन फिर से साक्षी बनने के लिए बैठ गया, शाम को वापस ब्रामन ने कहा कि है माता लश्मी आपकी जीत हुई है, लश्मी जी ने वापस ब्रामन को सोने के मोरों क थेली पकड़ा दी, ब्रामन सोने की मोरों की थेली पाकर बहुत खुश हुआ, वह वापस जंगल के रास्ते से घर आ रहा था कि रास्ते में उसे एक गडरिय मिला, गडरिय ने ब्रामन से पूचा कि हैं, ब्रामन देव इतनी रातनी में आप कहां से आ रहे हैं। खाली मिली पत्नी ने कहा कि रास्ते में कौन मिला था तब ब्रामन ने गडरिये के होने वाली बात बताई और साथ ही कहा कि मैंने गडरिये को पूरी सच्चाई बता दी थी हो नहो उसी ने धोके से मेरे सोने की मुरों की थैली ले ली ब्रामन ब्रामनी फिर से मन मसोस कर रहे तीसरे दिन ब्रामन फिर से वहीं गया फिर से ब्रामन ने माता लश्मी को जितने वाली बात कही तो माता लश्मी ने अपकी बार ब्रामन को सोने की इट दी ब्रामन सोने की इट पाकर बहुत खुश हुआ और खुशी-खुशी वाप जंगल की रास्ते से आने लगा तो चोर तो भ्रामनी ने कहा कि है स्वामी आप कल घट जी को जित्वा देना, चोथे दिन भ्रामन ने ऐसा ही किया, चोथे दिन खेल की समापती पर भ्रामन ने घट जीत हुई बताई, तो घट जी भ्रामन से बोला कि अरे भ्रामन तेरी मतिभरष्ट हो गई है, तो तीन दिन से पूरे रास्ते वे ब्रामणी को कोसता रहा और ब्रामणी को गालियां देता रहा मनही मन सोचने लगा कि मैंने ब्रामणी के कहने पर घरजी की जीत बता दी अगर आज भी मैंने लश्मी जी को जितवा दिया होता तो कुछ न कुछ सोने का आबुशन मिल जाता ब्रामण तुलसी के बीज लेकर घर आया और अपनी पत्नी को पकड़ाते हुए गुस्से में बोला कि तेरी बात मानी तो ये तुलसी के बीज मिले अगर नहीं मानता लश्मी जी को जितवा देता तो कोई न कोई सोने का आबुशन मिल जाता ब्रामणी अपने पती से बोली कि हे स्वामी तुलसी के बीज ही सही लेकिन आप कोई चीज घर तो लाए ब्रामणी ने उसी समय उन तुलसी के बीजों को अपनी तुलसी क्यारे में डाल दिया और रातरी में भोचन खाकर पानी पिकर सो गए दूसरे दिन दोनों ब्रामन दमपती रोज की तरह सुबह जल्दी उठे नहां धोकर तुलसी जी को सीचने और दियाबाती करने गए तो उन्होंने देखा कि उनके तुलसी क्यारे में सोने चांदी हीरे मोती की लड़िया लटक रही थी ब्रामन दमपती ये देख कर खुश हो गए कि तबी हार चोरी करने वाली पडोसन हार वापस दे गई गड़रिया सोने के मोरों की थली भगडा गया और चोर भी सोने की इट वापस रख कर चला गया ब्रामन की सभी खोई हुई चीजे उसे वापस मिल गई कहते हैं दिन फिरने पर ही देव सहायता करते हैं ये भगवान जैसे ब्रामन की आपने मदद करी वैसी सबकी करना कहानी कहने वाले की सुने वाले की और हुकारा भड़ने वाले की भगवान सूर्य देव अपना पूरा प्रकाश पूरी सश्टी पर एक सर डालते हैं चाहे वे इंसान गरीब हो, अमीर हो, बड़ा हो, छोटा हो, पेड़ पोदे हो, जमीन हो, समंदर हो, नदिया हो, पर्वत हो, सबी जगे वे एक सा प्रकाश डालते हैं तब एक दिन सूर्य देव की मा ने अपने पुत्र से कहा कि पुत्र तुम हमें इतना दो कि मैं और तुम्हारी पतनी राणादे का पेड़ भर जाए, हम दोनों तो भुके ही रह जाते हैं तब भगवान सूर्य देव ने कहा कि मा मैं एक हीरा आप दोनों को देता हूँ, और एक हीरा पूरी शष्टी को देता हूँ, चीटी से लेकर हाती तक, छोटे से लेकर बड़े तक, सभी का पेड़ भर जाता है, कोई भुका नहीं रहता आप दोनों को एक हीरा देता हूँ, फिर भी आप दोनों भुके रह जाते हो, मा आप उस हीरे का क्या करते हो तब सूर्य देव की मा ने सूर्य देव से कहा कि बेटा, तुम रोज हमें एक हीरा देते हो, हम दोनों सासु बहु आदा आदा करके खा जाते हैं तब सूरिय भगवान मुस्कुराते हुए बोले कि मा हीरे की परक्तो जोरी ही जानता है आप ऐसा करना कल उस हीरे को लेकर किसी जोरी के पास जाना तब दूसरे दिन रोज की तरह सूरिय देव भगवान ने अपनी मा को एक हीरा दिया तब सूरिय देव भगवान की मा उस हीरे को लेकर एक जोरी के पास गई तो वै जोरी बोला कि मा जी इसकी कीमत तो बहुत ज़ादा है मैं पूरा बिग जाओं तो भी मैं इसकी कीमत नहीं चुका पाऊंगा आप किसी बड़े जोरी के पास जाएए तब सूरिय भगवान की मा एक बड़े जोरी के पास गई तब उस जोरी ने खूब सारा धन दिया जिससे उनका घर अनधन, चावल, डाल, घी, गुड, आटा, सूजी, बदाम, काजू, मसालों से भर गया घर में सामान रखने की जगही नहीं बची तब सूरिय भगवान की मा अपनी बहु से बोली की बहु एक दिन के हीरे से हमारा सारा घर ही भर गया सूरिय कल हमें फिर एक हीरा देंगे हम इतने सामान का क्या करेंगे तब उनकी बहु राणा दे अपनी सास से बोली की मा जी कल के हीरे से हम और सामान लाएंगे फिर हम पूरी शष्टी और देवी देवताओं को भोग कराएंगे तब दूसरे दिन पूरी शष्टी को वज सभी देवी देवताओं को सुरिय भगवान की माने भोग का निमंतरन दिया लेकिन सूरिय भगवान को उनकी माने निमंत्रन नहीं भेजा सूरिय भगवान की माने तरह तरह के वेंजन बनवाए इमर्ती, जलेबी, बालुशाई, रसगुले, रसमलाई, पोड़ी, सबजी, तरपोले न जाने और क्या-क्या तब सभी देवी देवताओं ने सूरिय भगवान से कहा कि चलो भोग में जीमने चलते हैं, तुमारी माने हमें निमंत्रन भेजा है तब सूरिय भगवान ने कहा कि मेरी माने मुझे निमंत्रन नहीं दिया, बिना बुलाए कैसे जाओं तब देवी देवताओं ने कहा कि वो आपका घर है उसमें निमंत्रण की क्या जरुत है लेकिन सूरिय भगवान नहीं माने शाम तक पूरे शष्टी जीम करके चली गई तब रातरी के ग्यारा बजे बाद जब सभी खाना खाकर जा चुके तो उनकी मा ने खाने के कोठ्यार म ताला लगा दिया कि तबी सूरिय भगवान उदर सोचने लगे कि घर कैसे जाओं माने तो मुझे भोजन का निमंत्रण नहीं भेजा परन्तु भूग भी बहुत तेज लग रही है तब सूरिय भगवान एक सादू का वेश बना कर अपने घर पहुँचे और आवाज लगा आते हुए बोले अलायक निरंजन अरी माई बहुत भूग लगी है खाने को मिलेगा तब सूरिय भगवान की मा बोली कि अरे बाबा इतनी देर तक आप कहां थे पूरी शष्टी खाना खाकर जा चुकी है और आप अब आए हो अब मैंने कोठ्यार में ताला लगा दिया कहीं और भूजन करने जाईए इतने में ही आवास सुनकर राणा दे वहां आई और पूछने लगी कि माजी कोन आया है तो सास बोली कि देख भहू ये सादू आया है जब सब खाना खाकर चलेगे तब ये आया है अब इससे कह दे ये कहीं और जाकर भूजन करे तो राणा अपनी सास से बोली कि माजी कोई बात नहीं हमारे दर से अगर कोई सादू भूका चला गया तो हमारा भोग कराना ही व्यर्त हो जाएगा माजी आप को ठ्यार की चाबी मुझे दे दीजिए मैं भोजन परोज दूँगे तब सास ने ताला खोला बहू ने आसन बिचाया बेटा बैट करके भोजन खाता है यह सुनकर सूरिय भगवान की मा को फिर क्रोध आ गया वे बोली कि अरे सादू भोजन खाना है तो खा नहीं तो चला जा यहां से लेकिन राणा दे फिर से बोली कि कोई बात नहीं माजी इसे उसी आसन पर बैठ जाने दीजिए मैं बाद में आसन को धो दूंगी उसके बाद खाने की थाली गिलास कटोरी लगाई तो सादू फिर से बोला कि मैं उनी बर्तनों में भोजन खाऊंगा जिन बर्तनों में इस बुडिया का बेटा भोजन खाता है अब की बार सूरिय भगवान की मा का क्रोध सात्वी आस्मान पर बोली कि अरे सादू चुपचा भोजन खाता है तो खा नहीं तो रास्ता नाप इतने तीन पांच मत कर लेकिन फिर से राणा दे बोली कि कोई बात नहीं माजी क्या फरक पड़ता है अगर यह सादू उन बर्तनों में भोजन खाना जाता है तो खा लेने दीजिए बाद में मैं बरतनों को भी मांच कर रख दोंगी उसके बाद सादू रूप में सूरिय भगवान ने जम कर भोजन खाया भोजन खाने के बाद सादू रूप में सूरिय भगवान बुडिया माई से बोले कि अरी बुडिया माई रातरी बहुत जादा हो गई है मैं यहीं विश्राम करूँगा, मेरे सोने का इंतजाम करो सूरिय भगवान की मा तिल मिलाने लगी बहु से कहकर बाहर बरामदे में पलंग और बिस्तर लगाने को कहा परन्तु सादू रूप में सूरिय भगवान बोले कि बुडिया माई मैं यहां नहीं सोँगा मैं वहीं सोँगा जहां तेरा बेटा सोता है तब रामदे ने उन्हें अपने पती की सेज पर सुला दिया उसके बाद सूरिय भगवान की मा जो दिन भर की ठकी हुई थी उसे भी नीन आने लगी वो भी सोने चली गई उदर आना दे अपने पती को पहचान गई और वो बोली कि आपको इस तरह वेश बदल कर आने की क्या ज़रत थी तब सूरिय भगवान बोले की मा ने सभी देवी देवताओं को भोजन का निमतरन भेजा लेकिन मुझे नहीं दिया मा ने मेरे साथ चल किया तो मैंने भी चल रूप धरा उसके बाद सूरिय देव भगवान और राणा दे चोपडपासा खेलने लगे और रातरी में सोगे उस रातरी में राणा दे को गर्ब टहर गया सूरिय देव सुबह जल्दी उठकर जाने लगे तो हड़ बड़ी में उनकी अंगूठी और एक मोचडी वहीं रह गई नवे मैने में राणा दे को एस सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब उसकी सास अपनी बहु को ताने देने लगी कि ये किसका बेटा है मेरे बेटे को तो घर आये कई मैने होगे तब राणा देने अंगूठी और मोचडी दिखाई और भोग वाले दिन सादुरूप में आये पुरुष के बारे में बताने लगी कि अर्ध रात्री में हमारे घर भोग के समय सादुरूप में जो पुरुष आया था वै कोई ओर नहीं आपके ही पुत्र थे उसी रात्री को हम साथ सोए जिससे मुझे गर्ब टहर गया सुनने के बाद सूर्यदेव भगवान की मा को खुशी हुई गणेजी की कहानी एक गाउ में एक अंधी विद्वा बुडिया माई अपने बेटा वहु के साथ रहती थी उसका बेटा दिहाडी मस्दूरी करता था वह दो समय जितना ही भुजन का प्रबंद कर पाता था वे बहुत गरीबी में जीवन जी रहे थे अंधी बुडिया माई गणेज भगवान की परमभक्त थी वह रोज नहा धोकर गणेजी की पुजापाड क्या करती थी तब एक दिन गणेज भगवान बुडिया माई की पुजा और सेवा से प्रसन हो गे और उसे एक रातरी में सपन में दर्शन दे कर बोले कि हे बुडिया माई मैं तेरी पुजापाड से प्रसन हुआ मैं तुझे एक वर्दान देना जाता हूं तू मांग तुझे क्या चाहिए तब सपन में ही बुडिया माई बोली कि हे गणेजी भगवान मुझे मांगना नहीं आता तो गणेश भगवान बोले कि बुडिया माई तू अपने बेटा बहु से पूछ ले मैं कल दुबारा इसी समय आऊंगा ऐसा कहकर गणेश भगवान अंतरध्यान हो गे सुबच जब बुडिया माई सो कर उठी तो उसे अपने सपन वाली बात याद आई तब उसने अपने बेटा बहु को गणेशी वाली बात बताई तो बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ तू तो धन मांग ले ताकि हमारी गड़ी भी दूर हो जाए तो बहु बोले कि सासुमा आप तो पोता मांग लो ताकि मेरी भी गोद भर जाए और आपको भी पोते का मुद देखने को मिल जाए तब बुडिया माई सोचने लगी कि बेटा बहुत तो दोनों अपने अपने मतलब की बात कर रहे हैं बुडिया माई शाम के समय घर के चबुतरे पर हमेशा की तरह आकर बैठ गई उस समय वे बहुत उदास थी कि तबी उसकी पडोसन आई और पूछने लगी कि अरी बहन आज तो उदास क्यों दिखाई दे रही है तो बुडिया ने उसे भी पूरी बात बताई तो पडोसन बोली कि अरी बहन मेरी इमान तू तो अपने खुद के लिए आखे मांग ले ताकि तेरी बाकी की जिंदिगी आराम से कट जाए बेटा बहु तो खुद के मतलब की चीज मांग रहे है ऐसा कहकर पडोसन अपने घर चली गई उसके बाद बुडिया माई घर आकर सोचने लगी कि ऐसी क्या चीज मांगू कि जिससे बेटा वहु भी राजी हो जाए और मुझे भी आखे मिल जाए उसके बाद बुडिया माई रातरी में भोजन खाकर सो गई अर धरातरी में फिर से गणेजी भगवान बुडिया के सपन में आये और पूछने लगे कि अरे बुडिया माई सो रही है या जाग रही है बुडिया मांग तुझे क्या चाहिए तो बुडिया माई बोली कि हे गणेजी भगवान मैं सोने के कटोरे में पोते को दूद पीता हुआ देखना जाती हूँ तो गणेश भगवान मुस्कुराते हुए बोले कि अरी बुढिया तू तो कहे रही थी तुझे मांगना नहीं आता लेकिन तूने तो एक ही वर्दान में अपने लिये अपनी बहु और बेटे सब के लिये मांग लिया बुढिया माई मैंने तुझे सब दिया और तथास्तू का वर्दान देकर गणेश भगवान अंतरध्यान होगे सुबज जब बुढिया माई सो का रूठी तो उसके आखों की जोती आ चुकी थी घर में अनधन के भंडार भरे पड़े थे उसके दो कमरों के टूटे फूटे घर की जगे सुन्दर नोखंडी मकान खड़ा था तीन मैने के बाद बहु को गर्ब टहर गया नवे मैने में उसे सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब बुडिया माई ने अपने पोते को सोने के जूले में जूला जूलते हुए देखा सोने के कटोरे में दूद पीते हुए देखा हे गणेजी भगवान जैसा सुका आपने बुडिया माई को दिया वैसा सबको देना कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भड़ने वाले को घड़ती वो तो पुरियो, पुरियो तो परवान चड़े वुले विसने नाम तेरे भंडार में भरे हमने पूरी ग्यारा कहानिया सुनी तो अब हम इन कहानियों की उद्यापन विदी भी जान लेते हैं सबसे पहले धहमराजी की कहानी की उद्यापन विदी जानते हैं धहमराजी की कहानी और व्रत का उद्यापन गारते समय पांच किलो जवार, पांच किलो बाजरी, सवा किलो तिल या फिर तिल की मिठाई, ब्रामन ब्रामनी के पांच पांच कपड़े, धैमराज जी और चित्र गुप्त जी की चांदी की प्रतीमा, अगर सामर्ते नहीं हैं तो आप मूर्ती और तस्वीर भी ले सकते हैं, चांदी की छोटी से सिड़ी आप लेवे अगर सामर्त है नहीं है तो चांदी का तार भी रख सकते हैं रजाई, गद्दा, तकिया, पलंग, चाता, जूता और लाल्टें और पाच भरतन अगर सामर्त है तो आप इसमें बडोतरी कर सकते हैं और अगर नहीं है तो आप इसमें कटोती भी कर सकते हैं इन सभी सामान को मंदीर में किसी ब्रामन और भ्रामने को देवे यही धर्मराजी के वरत और कहानी की उद्यापन विदी है चार दर्वाजों की कहानी की उद्यापन विदी इस प्रकार है इसके अंदर भगवान के मंदीर का पट खुलवाया जाता है तब प पर्दा लगेगा पंडित और पंडितानी के कपड़े लगेंगे मिठाई दक्षिना के रुपए और नारिय लगेगा और चार चांदी के दरवाजे लगेंगे ये चार चांदी के दरवाजे आप किसी सोनी चांदी की दुकान पर जाकर छोटे चोटे चार चांदी के दरवा तो इसके उध्यापन की विदी बड़ी ही सरल है इसमें सवा मीटर लाल कपड़ा सवा मीटर सफेद कपड़ा रोली मोली चावल नारियल दक्षीना के रूपय और मिठाई जिस भी पंडितानी से आप धर्तिमाता की कहानी सुन रहे हैं ये सारे सामान उस पंडितानी को भोज खिलाकर के देदे में इसमें आप बडोत्री भी कर सकते हैं और आप इसे घटा भी सकते हैं पोपा बाई की कहानी की उध्यापन विदी में दो कासे के कटोरे लगेंगे एक कटोरे में राई भरी जाती है और दूसरे कटोरे में काले और सफेद मिश्रित तिल भरे जाते है इनके उपर दक्षिना के रुपए रख कर किसी मंदिर में पंडित या पंडितानी को कटोरे सहीत दान में दिया जाता है यही पौपाबाई के व्रत और कहानी की उद्यापन विदी है चीक माता की कहानी की उद्यापन विदी इस कहानी की उद्यापन विदी में किसी पंडित या पंडितानी को जोड़े सहित घर बुलाकर के भोजन खिलाए और अपनी सामर्थे अनुसार उन्हे दान दक्षीना देवे आडिबाडी की कहानी की उद्यापन विदी में किसी ब्रामन या पंडितानी को जोड़े सहित घर बुलाकर के भोजन खिलाए उन्हे पांच पांच कपड़े देवे दक्षीना के रुपए देवे और ब्रामनी को सुहाग की पिटारी जरूर देवे गाए माता के वरत और कहानी की उद्यापन विदी इसमें चांदी की गाए लगेगी या फिर गाए के नीमित दक्षीना के रुपए लगेंगे छे मैने या सवा मैने गाई जितना चारा खाती है वे चारा लगेगा दलिया और गुर लगेगा आप ये सारे सामान एक ब्रामन को घर बुलाकर के भूजन खिलावे और ये उसे दान में देवे दोलिये की कथा दोलिये की खता में आप अपनी सामर्थे अनुसार विष्णु भगवान और लश्मी माता के मंदिर में मिठाई नारियल अन्न वस्तर रुपिया दान मेदे में सूरियदे भगवान की कहानी की उद्यापन विदी सुर्यदे भगवान की कहानी की उद्यापन विधी में लाल रंग की वस्तू लगेगी जैसे लाल रंग का कपड़ा, लाल रंग का सिंदूर, तामे का लोटा और गुड ये किसी मंदिर में आपदान में दे सकते हैं तो इससे सुर्येदे भगवान के वृत की उद्यापन विदी सम्पूर्ण हो जाती है। गणेश जी की कहानी की उद्यापन विदी। इसमें गणेश भगवान के मंदीर में जाकर बेसन के लड़ू दक्षीना के रूपय और फूल माला आप मंदीर में चड़ा देवें। यही गणेश भगवान की कहानी की उद्यापन विदी है। ये सबी उद्यापन विदी आप अपनी सामर्ते अनुसार इसमें बढ़ा भी सकते हैं और गठा भी सकते हैं इस तरह आज मैंने आपको मगर सकरांती के दिन से सुनी जाने वाली दमराजी की कहानी के साथ सुनी जाने वाली 11 कहानिया सुनाई साथ ही मैंने आपको इन सबी कहा कानियों को सुनने का संपून फल प्राप्त होगा जहो स्री धम राज्जी की मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद आगे आने वाली कता कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें धन्यवाद